दिलकश अदाएं, मदहोश कर देने वाला अंदाज। तेईस साल की ये महिला जिसको भी एक नज़र भर के देख ले वो वहीं पर घायल हो जाए। लेकिन जरा रुकिए, महिला जितनी खूबसूरत है उतनी ही ज़्यादा खतरनाक भी है। इसका दिमाग इतना शातिर है कि इसने अपनी ही मौत की साजिश रच डाली, वो भी अपने परिवार से बचने के लिए। और इसके लिए बाकायदा इसने एक ऐसी वारदात को अंजाम दिया जिसे सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी। आइए आपको बताते हैं इस ब्यूटी क्वीन की असली कहानी, जो कि इन दिनों मीडिया की सुर्खियां बनी हुई है। जर्मनी की रहने वाली इस महिला का नाम है शर्बन के। अगस्त दो हज़ार बाईस में जर्मनी की एक कार में एक लड़की की लाश मिली। लाश की पहचान शर्बन के के रूप में उसकी फैमिली ने की, लेकिन जब पोस्टमार्टम हुआ तब पुलिस हैरान रह गई कि ये लाश शर्बन के की नहीं है बल्कि किसी और की है। इस बात से पुलिस का माथा ठनका, क्योंकि लाश की पहचान नहीं हो पा रही थी। इसके बाद पुलिस ने लाश की पहचान के बारे में पता करना शुरू किया। काफी तलाश के बाद पुलिस ने पाया कि ये लाश green beauty blogger Khadija O की है। पुलिस ने जब खदीजा की तस्वीरें देखी तो हैरान रह गए। उसका चेहरा हूबहू शर्बन के से मिल रहा था। दोनों की आंखें, बाल और चेहरा काफी हद तक एक जैसी ही थी। खासकर मेकअप की हुई तस्वीरों में दोनों के बीच अंतर कर पाना बेहद ही मुश्किल था। इसके बाद जर्मनी पुलिस ने इस हत्याकांड को the doppelganger murder यानी कि कार्बन कॉपी मर्डर का नाम दिया। ये मामला पिछले साल सोलह अगस्त का है, जो कि अब सामने आया है। धीरे धीरे ये बात मीडिया में फैल गई। उसके बाद तो हंगामा मच गया। पुलिस की जांच आगे बढ़ी, जिसके बाद पुलिस ने शर्बन के के फ्रेंड शाकिर को गिरफ्तार कर लिया और उस पर इस वारदात में शर्बन के की मदद करने का आरोप लगाया। अब इस मामले के छह महीने के बाद पुलिस ने इस केस की जो कहानी सामने रखी है, आइए हम आपको सुनाते हैं। पुलिस के मुताबिक शर्बन की फैमिली में काफ़ी लड़ाई झगड़े होते थे। इसी विवाद से बचने के लिए शर्बन ने अपनी मौत की प्लानिंग की। इसके लिए बाकायदा इस महिला ने इंस्टाग्राम पर अपनी हमशक्ल की तलाश की। कई प्रोफाइल्स तलाशने के बाद उसे एक कॉस्मेटिक ब्लॉगर का प्रोफाइल मिला, जो कि हूबहू उसी के जैसी दिखती थी। खदीजा नाम की ये ब्लॉगर अल्जीरियाई नागरिक थी और आरोपी महिला के घर से करीब एक सौ साठ किलोमीटर दूर रहती थी। दोनों के लंबे काले बाल थे और रंग भी लगभग एक जैसा ही था। शर्बन के और उसके boyfriend शाकिर ने खदीजा से संपर्क किया और उसे कुछ ब्यूटी प्रोडक्ट ऑफर किए। इसके बाद लड़की उनसे मिलने के लिए मान गई। जैसे ही वो लड़की उनसे मिलने आई, शर्बन के ने अपने दोस्त के साथ मिलकर उसकी हत्या कर दी। पुलिस का कहना है कि हत्या में शामिल हथियार नहीं मिला है, लेकिन उनका कहना है कि उनके पास इस बात के पुख्ता सबूत हैं कि खदीजा ओ की हत्या चाकू मारकर की गई थी। उसके चेहरे को बड़े ही क्रूर तरीके से चाकू से पचास से ज़्यादा बार तक काटा गया था ताकि उसकी पहचान ना हो पाए। इसके बाद शर्बन ने अपने दोस्त के साथ मिलकर खदीजा के कपड़े चेंज किए और उसकी लाश को अपनी कार की पिछली सीट पर रखकर अपने घर के पास छोड़ दिया, जहां बाद में कार में शर्बन की लाश मिली, जिसकी पहचान शर्बन के परिवार ने अपनी बेटी के रूप में की। लेकिन पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मास्टरमाइंड शर्बन के का भांडा फूट गया।
और पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर लिया। बता दें कि शरबन और उसका दोस्त शाकिर अब पुलिस की गिरफ्त में है। पुलिस का कहना है कि उन्हें उम्र कैद की सजा हो सकती है। ब्यूरो रिपोर्ट, crime tak.